नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रिफत नसीम और आप जुड़ गए हैं rabg live के साथ। sachin pilot और ashok gehlot के बीच की विवाद से ठंड में भी राजस्थान में आया राजनीतिक बवंडर। जी हां, आलोचकों के अनुसार ashok gehlot के समर्थक विधायक किसी भी कीमत पर sachin pilot को आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते हैं। इसी कड़ी में करीब तीन महीने पहले 25 सितंबर को मुख्यमंत्री निवास पर congress विधायक दल की बैठक होनी प्रस्तावित थी। बैठक शाम सात बजे होनी थी। जी हां, शाम सात बजे। लेकिन इससे ठीक पहले ही ashok gehlot गुट के नेता शांति धारीवाल ने अपने आवास पर समानांतर बैठक बुला ली। दर्जनों विधायक उस बैठक में शामिल भी हुए। इन सभी ने मुख्यमंत्री निवास पर होने वाली congress विधायक दल बैठक का बहिष्कार कर दिया और रात 12 बजे बस में बैठकर विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी के आवास पर पहुंच गए और यहां पहुंचने के बाद विधायकों ने इस्तीफे सौंपे। वहीं अगले दिन मीडिया से बातचीत करते हुए शांति धारीवाल ने बिरानवे विधायकों की ओर से इस्तीफा दिए जाने का दावा किया। हालांकि विधानसभा अध्यक्ष की तरफ से ना ही कोई बयान जारी किया गया और ना ही इस संबंध में अभी तक कोई एक्शन लिया गया। इस बीच उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ इस मामले को कोर्ट में ले गए। राठौड़ का कहना है कि प्रदेश सरकार को चार साल का जश्न मनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सरकार का संकट अभी तक टला नहीं है। राठौड़ ने कहा कि कानूनी रूप से इस्तीफे स्वीकार करने ही होंगे। उन्होंने कहा कि congress के विधायकों की ओर से 25 सितंबर की रात को इस्तीफे दिए गए थे। विधानसभा अध्यक्ष को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन नहीं की गई। भाजपा नेता ने कहा कि bjp की ओर से तीन बार लिखित प्रतिवेदन दिए जाने के बाद भी अध्यक्ष ने कोई सुनवाई नहीं की। नेता प्रतिपक्ष के नेतृत्व में bjp का प्रतिनिधि मंडल भी विधानसभा अध्यक्ष से मिला था, लेकिन फिर भी सुनवाई नहीं की गई, जिसके बाद इस मामले को लेकर उन्होंने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ की याचिका पर सुनवाई करते हुए 6 दिसंबर को राजस्थान हाई कोर्ट ने विधानसभा अध्यक्ष और सचिव को नोटिस जारी किए और दो सप्ताह में जवाब पेश करने के आदेश दिए गए।
चूंकि दो सप्ताह का समय पूरा होने वाला है, ऐसे में अब जल्द ही विधानसभा अध्यक्ष और सचिव को हाईकोर्ट में जवाब प्रस्तुत करने होंगे। उसके बाद आगे की कानूनी प्रक्रिया शुरू होगी। वैसे bjp नेता राजेंद्र राठौड़ ने कहा है कि वे संवैधानिक लड़ाई को अंतिम क्षण तक लड़ेंगे, भले ही सुप्रीम कोर्ट जाना पड़े, लेकिन इसका फैसला करवा कर ही दम लेंगे। ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि राजस्थान में सियासी संकट अभी टला नहीं है। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ हमारे लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हमारे ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक वक्त वक्त पर पहुंचते रहें। धन्यवाद।